नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Yojana online 4u पर। दोस्तों, एक बार फिर आपके सामने एक महत्वपूर्ण जानकारी लेकर हाजिर हो चुके हैं। अगर आपने भी अभी तक आयुष्मान कार्ड नहीं बनवाया है तो इस वीडियो को आप शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखिएगा, क्योंकि दोस्तों आयुष्मान कार्ड के लिए पंजीकरण शुरू हो चुके हैं। दोस्तों, इस कार्ड के जरिए व्यक्तियों को एक साल में पाँच लाख रुपए तक का फ्री इलाज दिया जाता है। यानी कि इस कार्ड से दोस्तों आप पाँच लाख रुपए तक का फ्री इलाज अपना करा सकते हैं। गरीब व्यक्ति होते हैं दोस्तों, वह ज़्यादा इलाज नहीं करवा पाते हैं, तो ऐसे व्यक्तियों के लिए ही सरकार द्वारा यह आर्थिक सहायता प्रदान की जा रही है। किन व्यक्तियों का यह कार्ड बनाया जाएगा उसके बारे में मैं आपको संपूर्ण जानकारी यहाँ पर देने वाला हूँ। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे निवेदन करता हूँ कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करिएगा और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा दोस्तों, बेल आइकन को प्रेस करिएगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, राज्य सरकार ने ayushman bharat yojana का लाभ लेने के लिए, यानी कि लाभ देने के लिए घोषणा कर दी है। मुख्यमंत्री द्वारा प्रेस वार्ता को संबोधित करते हुए यह घोषणा की गई है। यानी कि जो घोषणा की गई है यह मुख्यमंत्री द्वारा की गई है। दोस्तों, जिन व्यक्तियों को आयुष्मान कार्ड नहीं दिए गए हैं उनको अब आयुष्मान कार्ड मिलने जा रहे हैं। गृह मंत्री एवं स्वास्थ्य मंत्री भी मौके पर मौजूद रहे हैं। दोस्तों, मुख्यमंत्री ने यह भी कहा है कि अंत्योदय की भावना से जो अंतिम पायदान पर हैं, यानी कि जो काफ़ी व्यक्ति गरीब हैं, असहाय हैं, दोस्तों उन सभी लोगों को ayushman कार्ड योजना का लाभ दिया जाएगा। यानी कि जो विधवाएं महिलाएं हैं, जिनके परिवार में कोई आय का स्रोत नहीं है, ऐसे सभी लोगों को आयुष्मान कार्ड प्रदान किए जाएंगे। दोस्तों, यह आप सभी जानते ही होंगे कि जैसे कि हमने आपको शुरुआत में ही बताया है कि आयुष्मान के अंतर्गत जो लाभ आपको दिया जाएगा वह पाँच लाख रुपए तक का इलाज यहाँ पर फ्री होगा। अगर दोस्तों आपके परिवार में एक भी आयुष्मान कार्ड है तो आप अपने पूरे परिवार का इलाज करवा सकते हैं। यानी कि एक कार्ड पर आपको पाँच लाख रुपए तक का फ्री इलाज एक साल के लिए दिया जाएगा।
अब दोस्तों, यह डिपेंड आप पर करता है कि आप किस प्रकार से यह कार्ड बनवाते हैं या फिर आप इसके पात्र हैं या फिर पात्र नहीं हैं। अगर आप पात्र होंगे दोस्तों आपका यह आयुष्मान कार्ड बन सकेगा। साथ ही दोस्तों, आगे जानकारी दी गई है कि किन व्यक्तियों का यह आयुष्मान कार्ड बनाया जाएगा और किन व्यक्तियों को यह आयुष्मान कार्ड नहीं मिलेगा। साथ ही दोस्तों, आपको बताना चाहेंगे कि मुख्यमंत्री द्वारा कहा गया है कि ऐसे सभी सत्यापित आय वाले परिवारों के पंजीकरण की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। यानी कि दोस्तों, जिन्होंने पहले सत्यापन कराया हुआ है या फिर जिसकी दोस्तों जो आय है वह एक लाख अस्सी हज़ार से कम है, उन सभी व्यक्तियों को यह लाभ दिया जाएगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि आज सत्यापन के तीन चरण पूरे हो चुके हैं। यानी कि दोस्तों, जो सत्यापन किए गए थे, सत्यापन के तीन चरण पूरे हो चुके हैं और अब इन सत्यापित परिवारों का जो डेटा है, जो डिटेल है, वह आयुष्मान कार्ड पर अपलोड की जा रही है। यानी दोस्तों, जो व्यक्ति पहले ही आवेदन कर चुके हैं और जिनको सत्यापन भी मिल चुका है, यानी कि जो पात्र व्यक्ति है जिनका आयुष्मान कार्ड बनाने के लिए एक्सेप्ट कर लिया गया है, उनका डेटा अब आयुष्मान कार्ड पर सरकार द्वारा अपलोड किया जाएगा। काफ़ी ऐसे व्यक्ति भी हैं जिन्होंने दोस्तों आयुष्मान कार्ड के अंतर्गत अप्लाई किया था, लेकिन वह पात्र नहीं थे। दोस्तों, यहाँ पर सत्यापन इसलिए किया जाता है ताकि सही व्यक्ति को और अपात्र व्यक्ति को दोस्तों छांटा जा सके। यानी कि यह जो योजना है केवल ऐसा ही लोगों के लिए है, तो उनको ही यह लाभ सरकार की तरफ से दिया जाएगा। अगर आप भी पात्र व्यक्ति हैं तो आपका भी डाटा ayushman bharat yojana पर, यानी कि आयुष्मान भारत की योजना पर दोस्तों आपका डेटा भी अपलोड कर दिया जाएगा और जल्द ही आपको आपका आयुष्मान कार्ड दे दिया जाएगा। मुख्यमंत्री ने यह भी कहा है कि अंतिम व्यक्ति तक यह लाभ पहुंचाने का उद्देश्य से सरकार, राज्य सरकार द्वारा मुख्यमंत्री परिवार अंत्योदय उत्थान योजना शुरू की गई है। यानी कि दोस्तों, मुख्यमंत्री जी का कहना है कि प्रदेश के प्रत्येक व्यक्ति तक यह लाभ पहुंचना चाहिए। साथ ही यहाँ पर बताया गया कि परिवार अंत्योदय, दोस्तों परिवार अंत्योदय उत्थान योजना के योजना शुरू की गई है और इसके अंतर्गत पहले चरण में विशेष अंत्योदय मेले का आयोजन भी किया गया था।
दोस्तों, मेले में जो आय, जो मेले का जो आयोजन किया गया था उसमें जो जिन व्यक्तियों ने आवेदन किया हुआ था उनकी संख्या यहाँ पर लगभग नब्बे हज़ार थी। अब दोस्तों, इन नब्बे हज़ार व्यक्तियों में पात्र व्यक्ति भी हैं और अपात्र व्यक्ति भी हैं। अब इन नब्बे हज़ार लोगों में से दोस्तों कितने व्यक्तियों को यहाँ पर आयुष्मान कार्ड मिलेगा, बनेगा, वह दोस्तों आप यहाँ पर देख लीजिए। यानी कि नब्बे हज़ार व्यक्तियों ने फार्म भरे थे, जिनमें से सहायता प्रदान करने के लिए जो एक्सेप्ट फॉर्म किए गए हैं वह सैंतीस हज़ार पाँच सौ बारह ही है। यानी कि नब्बे लाख में से दोस्तों पात्र जो व्यक्ति मिले हैं वह सैंतीस हज़ार पाँच सौ बारह हैं। इन सैंतीस हज़ार पाँच सौ बारह का आयुष्मान कार्ड अब बनने जा रहा है और इनका जो डाटा है वह दोस्तों ऑफिशियल वेबसाइट पर अपलोड किया जाएगा। इन मेलों का दूसरा चरण दो से दोस्तों सत्रह मार्च तक आयोजित किया जाएगा। अगर दोस्तों आपने पहले चरण में हिस्सा नहीं लिया है तो आप दूसरे चरण में हिस्सा ले सकते हैं, जो दो से और सत्रह मार्च तक चलेगा और दोस्तों आप अप्लाई कर सकते हैं, जिसमें करीब एक लाख परिवारों को बुलाया जाएगा। यानी कि दोस्तों पहला चरण नब्बे हज़ार व्यक्तियों तक पहुंचाया गया था, लेकिन अब की बार दोस्तों एक लाख, पूरे एक लाख लोगों को बुलाया जाएगा और इसके अलावा अगले वर्ष भी दोस्तों यह मेला जारी रहेगा। यानी कि तीन चरणों में यह दोस्तों यहाँ पर आवेदन किए जा रहे हैं। पहला चरण समाप्त हो चुका है, दूसरा चरण दो से सत्रह मार्च तक चलेगा और दोस्तों जो तीसरा चरण है वह भी आपको जल्द ही देखने को मिलेगा। साथ ही मैं आपको बताना चाहूँगा कि यह लाभ उन सभी परिवारों को देने का फैसला सरकार द्वारा किया गया है जिनकी सालाना आय अस्सी हज़ार या फिर अस्सी एक लाख अस्सी हज़ार या फिर एक लाख अस्सी हज़ार रुपये से कम होगा, आर्थिक रूप से कमज़ोर होंगे, वह सभी इस योजना का लाभ उठा पाएंगे। दोस्तों यह जो योजना है यह हरियाणा राज्य की है। दोस्तों आपका मैं आपको बताना चाहूँगा यह योजना जो है हरियाणा राज्य की है। दोस्तों हरियाणा राज्य सरकार द्वारा यह शुरुआत की गई है, जिसमें आवेदन की प्रक्रिया शुरू की गई है। दोस्तों अगर आपको कोई भी सवाल हो तो सवाल कर सकते हैं, आप सभी के सवालों का जवाब यहाँ पर दिया जाएगा। तो ये थी आपके लिए महत्वपूर्ण जानकारी। जानकारी कैसी लगी आप हमें कमेंट बॉक्स में जाकर जरूर बताइएगा। आपसे हम निवेदन करते हैं कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करिएगा और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा दोस्तों, बेल आइकन को प्रेस करिएगा ताकि आने वाला नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके और आप सबसे पहले उसका लाभ उठा सकें। तो आप चाहते हैं आपसे इजाज़त और मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, जय भारत।